जै मातादी और दिपावली के दिन विशेश तोर पर हमें क्या करना चाहिए उसके बारे में संपूरन जान करें आपके इस वीडियो के माध्यम से देना जा रहा हूँ यदि आपके ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक को शेयर जुरूर करें चैनल को सस्क्राइब करना ना भूलिए दिपावली पर कार्तिक मास की अमावस्य तिथी क्यों मनाया रहते हैं कार्तिक मास के अमावस्य तिथी साल 2023 में 12 नमंबर 2023 दिन रवीवार को तो पैर 2 बचकर 44 मिंट से शुरू होगी दिपावली के दिन शाम को 5 बचकर 49 मिंट से लेकर 7 बचकर 56 मिंट पर लक्ष्मी पूजन का समय होगा इसके बाद 9 बचकर 5 मिंट रात्री को लेकर आपने 10 बचकर 22 मिंट के बीच में लक्ष्मी पूजन करना है जो व्यक्ती सिंग लगन के अंदर दिपावली में लक्ष्मी पूजन करते हैं वो रात्री 11 बचकर 50 मिंट से शुरू करेंगे अपनी पूजा और 2 बचकर 15 मिंट एम तक जो हैं सिंग लगन के अंदर लक्ष्मी पूजन करेंगे पूजन के बाद आपने करना गया उता पूजन के समय जब हम अपने घर में लक्षमी पूजन करते हैं तो आपने अपने घर के मंदिर में लक्षमी जी की परतिमा रखने हैं चाहिए पहले आपने वहां पर गी का दिपक्ष लाएं गनेश जी और लक्षमी जी की प्रतिमा पर आपने रोली का तिलक लगाए आपने फूल फल और मिठाई पंच मेवा ड्राइफ रूट कुछ पैसे आपने अपने मंदर में जरू रखना क्योंकि आप लक्षमी माता की पूजा करने जा रहे हैं शिरिशुक्त का पाठ करकर आपने ओम शिरी मा लक्षमी नमा मंतर का जाप करने 108 बर एक चांदी का सिक्का जो आप धन्त 13 पर जिस सिक्के को उपर पूजा करेंगे जिस चांदी के सिक्के को उपर आपने लक्षमी माता और गिनेश जी के प्रत् का फिर शैद का फिर जल का दूद से करें और उसके बार रॉली से अभी शेख करने के बाद साफ जल्द से दोकर और आपने मंदिन में लक्श्मी माता के चर्नों के पास रख दें और जब तक आप अभी करेंगे चांदे के सिक्वे के उपर सवास्तिक बनाएं मंदिर के बाहर स्वास्तिक बनाएं फिर आपने जो चांदे के सिक्वे पूजा की हुई है उस सिंक्के को दिपावली के अगले दिन, वहाँ से उठाकर से अपने घर के लोकर में रखते, ऐसा करने से आपके घर में पैसे की बरकत रहेगी और आपके घर में पूरा साल किसी भी परकार की कोई परशाणिय को देखने को नहीं मिलेगी, यदि आपको यह वीडियो अच् को शेयर जुरूर करें चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुली जैम आता दी